हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है Sumit Rathi और आप सभी का स्वागत करता हूं मैं इंडिया के लार्जेस्ट ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म जिसका नाम है Unacademy. आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों। एक बार आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, ताकि सारे बच्चे जो हैं वो हमारे साथ में क्या हो सके, कनेक्ट हो सकें। सो दोस्तों, आज जो हम बात करने वाले हैं, आज हम बात करने वाले एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे की, जिसका नाम है आपका Cairn energy issue complete analysis. इसका बारे में करेंगे। ये इंपॉर्टेंट है क्यों? क्योंकि दोस्तों एक तो cairn का इशू, एक वोडाफोन का इशू, ठीक है, ये दो इशू बहुत इंपॉर्टेंट है with respect to the retrospective taxation, ठीक है। आपने सुना होगा रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन का मामला। सो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन के अंदर में बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसको करने से पहले अपने को यार ये पूरा मुद्दा समझ में आना भी बहुत ही ज़रूरी है, तभी हम इस पूरे मुद्दे को कर पाएंगे, इस सारी चीज़ को कर पाएंगे। प्यारे बच्चों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं यार, ये अपने चार चैनल्स हैं जो आपके लिए मैंने स्टार्ट किए हैं। Geography 101, UPSC 101, current affair 101, NCERT 101। आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है यार, चारों चैनल को जाइए और फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी ज्योग्राफी आपकी प्रॉब्लम है तो ज्योग्राफी अगर प्रॉब्लम है तो दोस्तों ये आपका समाधान है ज्योग्राफी 101। अगर आप गुरुकुल प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं 2.0 से, तो दोस्तों this is the platform you have to connect with. UPSC 101 आपको कनेक्ट होना है यहाँ से, अगर आप मेरे साथ एक क्रैश कोर्स करना चाहते हैं। और अगर आप चाहते हैं दोस्तों Current Affair पढ़ना, तो this is the platform you want to join, है ना। और अगर आप बच्चों एनसीईआरटी पढ़ना चाहते हैं, जो कि हर बच्चा पढ़ता है यूपीएससी एस्पिरेंट, तो आप दोस्तों यहाँ पर जुड़ सकते हैं एनसीईआरटी 101 पे मेरे साथ, ठीक है। उम्मीद है सब बच्चे मेरी बात समझ पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं। आगे बढ़ता हूँ प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, मैं Unacademy पर भी हूँ आपके साथ, और Unacademy पे आप मेरे साथ जुड़ सकते हो with the name Sumit Kumar. Sumit Kumar मेरा नाम है, इस नाम से आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हो। यहाँ पर मैं क्विज कराऊंगा, Special Class कराऊंगा और प्लस कोर्स, ये सारी चीज़ें मैं आपको कराऊंगा। प्लीज़ मेक श्योर that आप कोड यूज़ करें SUMIT10। देखो मेरा पूरा का पूरा प्रोग्राम आ गया है जिसको हम कहते हैं गुरुकुल प्लस। सो अगर आप गुरुकुल प्लस से जुड़ना चाहते हैं तो मेक श्योर आपका कोड क्या रहे, SUMIT10। आपको SUMIT10 कोड यूज़ करना है और फटाफट जुड़ जाना है दोस्तों मेरे से और मेरे पूरे प्रोग्राम के साथ में। दोस्तों कोर्स लाइव आ रहा है, कल से लाइव हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ आपका मई से लाइव है। अच्छा, जो भी बच्चे मेरे से जुड़ना चाहते हैं Unacademy पे मेरे कोर्स के साथ, उनको मैं बता दूं आपको कोड मेरा यूज़ करना है। क्या करना है, गुरुकुल प्लस के लिए आपको सिर्फ कोड क्या यूज़ करना है दोस्तों, you just have to use the code SUMIT10, ठीक है। आपको SUMIT10 कोड यूज़ करना है। आपको पता है SUMIT10 खास है, बाकी आप समझदार हो। दोस्तों cairn energy verdicts के बारे में हम बात करेंगे आज। Cairn Energy के बारे में जो हमारे मिनिस्टर हैं उनकी तरफ से एक ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है। पहले मैं एक छोटी सी स्टोरी आपको समझाना चाहूँगा cairn energy क्या है। बेसिकली दोस्तों cairn Energy जो है एक एनर्जी फर्म्स है, ये यूके बेस्ड फर्म है दोस्तों, ठीक है। ये कहाँ की बेस्ड है, यूके बेस्ड फर्म है। और आपको पता है यूके बड़ा जो है एक इंपॉर्टेंट नाम आ जाता है जब भी अगर हम बात करते हैं किसके केस में कि कोई भी डिस्प्यूट है टैक्स रिलेटेड हो, जैसे भारत के जितने भगोड़े हैं वो भाग के यूके में जाते हैं, यूके की एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी जो है वो बहुत ये जो है कंट्रोवर्शियल है। सो उसी मुद्दे पे ये भी एक मुद्दा जुड़ा हुआ है, जो यूके से ही मुद्दा जुड़ा हुआ है cairn energy का, यूके से ही मुद्दा जुड़ा हुआ है दोस्तों, किसका दोस्तों आपका वोडाफोन का, है ना। सो इन सारे मुद्दों के बारे में दोस्तों मैं करने वाला हूं आपसे चर्चा। सो पहले छोटी सी मैं एक आपको क्या बताऊंगा, एक छोटी सी कहानी मैं आपको सुनाऊंगा, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। दोस्तों cairn energy जो है ना, basically it's a UK based firm, ठीक है। ये क्या है, यूके बेस्ड फर्म थी। ये भारत के अंदर में भी काम करती थी, लेकिन भारत के अंदर में इस cairn energy ने क्या किया हुआ था, निवेश किया था नौ अलग-अलग देश से। मैंने आपको मॉर्निंग में बताया था, बात हुई थी हमारी, एक होती है हमारे पास पेरेंट कंपनी है जिसको हम होल्डिंग कंपनी भी बोलते हैं। जैसे हमारे पास टाटा सन्स है ना, टाटा सन्स एक होल्डिंग कंपनी है, वास्तव में कोई काम नहीं करती, लेकिन हाँ इसके नीचे बहुत सारी कंपनियां हैं जिनको ये संभालती है, मैनेजिंग इनका मैनेज करती है। जैसे हमारे पास है टीसीएस, जैसे हमारे पास क्या है दोस्तों टाटा मोटर्स, ठीक है, ये है ना। सो ये क्या करती है, इनको मैनेज, मैनेज करती है, वास्तव में काम इनका है। देखो टीसीएस आपको क्या करती है, सॉफ्टवेयर सर्विसेज प्रोवाइड करती है। टाटा जो है आपको मोटर, आपको गाड़ियां बना के देती है, लेकिन इनकी होल्डिंग किसके पास है, इनका मालिकाना टाटा सन्स के पास है, है ना। तो ये होगी पेरेंट कंपनी, सॉरी पेरेंट या होल्डिंग कंपनी होगी टाटा सन्स, और ये होगी सब्सिडरीज। इसी प्रकार से cairn energy ने अपनी नौ अलग-अलग देशों के माध्यम से इंडिया में सब्सिडरी बनाई हुई थी। इंडिया में नाइन कंट्रीज से, कितनी कंट्रीज से दोस्तों, पहली कंट्री, दूसरी कंट्री, तीसरी कंट्री, फिर फोर्थ, फिर फिफ्थ, ऐसे ऐसे करके कुल मिला के नौ देश थे जिनसे कैरन इंडिया ने नौ देशों में से अब भारत देश में इन्वेस्ट किया हुआ था, इन्वेस्टमेंट किया हुआ था। तो अभी cairn energy की अलग-अलग नौ देशों में से क्या थी, इन्वेस्टमेंट थी। उसके बाद क्या किया, दो हज़ार पाँच के आसपास इसने इंडिया के अंदर में एक अपनी फर्म स्थापित कर ली जिसका नाम था आपका कैरन इंडिया। क्या नाम रख दिया, कैरन इंडिया। और इस कैरन इंडिया को स्थापित करने के बाद ये जो सारे नौ कंपनियों के शेयर थे किसको ट्रांसफर कर दिए, कैरन इंडिया को। और दो हज़ार सात में ये कंपनी आपकी इंडिया में स्टॉक मार्केट में भी इसने अपने आप को लिस्ट कर लिया, है ना। क्या कर लिया, स्टॉक मार्केट में लिस्ट कर लिया। अब सोचो नई नई कंपनी बनी है दोस्तों, और नई नई कंपनी में सोच के देखो कितनी भारी मात्रा के अंदर में इधर से स्टॉक जो है, शेयर जो है इसमें आए थे, तो इसको बहुत बड़ा फायदा हुआ। इसका जो स्टॉक का प्राइस बहुत बढ़ गया, उसको हम बोलते हैं कैपिटल गेन। तो कंपनी को क्या हो गया प्यारे बच्चों, कंपनी को हो गया कैपिटल गेन। अब जब कैपिटल गेन होता है तो उस पर टैक्स बनता है, और ये टैक्स जो है पहले सरकार को ध्यान नहीं आया, पाँच छः सात में सरकार हमारी इतनी ध्यान थी नहीं। दो हज़ार बारह में हमारी सरकार जगी और उनको लगा ओ तेरी के इस पे तो टैक्स बनता है। दो हज़ार बारह के अंदर सरकार ने यूनियन बजट के अंदर में जो हमारा इनकम टैक्स एक्ट है ना, इनकम टैक्स एक्ट जो है उन्नीस सौ इकसठ, उसके अंदर इसने इसमें बदलाव किए, और उस बदलाव के द्वारा इन्होंने क्या किया, उन्नीस सौ इकसठ में बदलाव किए, और बदलाव के बाद में इन्होंने ये चीज जोड़ दी कि भैया सुनो, अगर ऐसा किसी कंपनी के स्ट्रक्चर में बदलाव आता है ना तो उस कंपनी को क्या करना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। अब ये कानून 2012 में लागू हुआ था, लेकिन इसने बोल दिया कि हम रेट्रोस्पेक्टिव इसको लागू करेंगे, पीछे से लागू करेंगे, ताकि जो cairn India, cairn energy का मामला है, साथ साथ जो वोडाफोन का मामला है वो भी इसके अंदर में क्या हो, कवर हो, ठीक है। और cairn Energy और वोडाफोन को टैक्स भरना पड़े। भारत सरकार ने डिमांड की दस हज़ार कुछ दो सौ करोड़ के आसपास की डिमांड की टैक्स, किससे, cairn Energy से। Cairn Energy ने मना कर दिया। अब मना कर दिया तो ये जाएंगे कहाँ, तो इंडियन गवर्नमेंट ने इनके पाँच परसेंट जो शेयर थे ना इंडिया में वो बेच दिए, ठीक है। डिविडेंड को जब्त कर लिया, शेयर को क्या कर लिया इनके हड़प लिया, सरकार ने क्या किया, भारत सरकार ने बेच दिया कि अच्छा तुम हमें टैक्स नहीं देते। अब cairn Energy जो थी ये चली गई किसके पास, फिर permanent court of arbitration PCA के पास में चली गई। पीसीए की तीन मेंबर कमेटी ने अपना डिसीजन भारत के विपक्ष में सुना दिया। वो पूरा मुद्दा जो है उसको हम डिटेल में अब देखेंगे। जीएस पेपर टू से और जीएस पेपर थ्री से रिलेटेड है दोस्तों, दो पेपर से रिलेटेड है, इसीलिए हम इसको क्या कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं आपको। कॉन्टेक्स्ट समझिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, अभी न्यूज आई है कि vigorously defending its case against an international arbitration. PCA का ऑर्डर आया भारत सरकार को कि भैया तुम्हें एक दशमलव दो बिलियन डॉलर जो है वो किसको लौटाने हैं, cairn Energy को लौटाने हैं in the case of retrospective tax. Finance ministry ने इस बात को डिफेंस, डिफेंड किया। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने कहा है कि भैया हम नहीं दे रहे, हम किस बात के one point two billion dollar के एनर्जी, cairn Energy को दें। और आपने ये आर्बिट्रेशन किया, पीसीए ने एक मध्यस्थता की है, हम कह रहे हैं हमने मध्यस्थता कराई नहीं, हम तो इस मध्यस्थता के लिए कभी सहमत ही नहीं थे। मध्यस्थता कब होती है, आपका और मेरा झगड़ा हो, ठीक है, आप चलें और मैं चले और हम तीसरे पार्टी के पास चलें और हम कहें ठीक है हमारा फैसला करा दो भाई, हम दोनों फैसला कर लेंगे, उसको बोलते हैं मध्यस्थता। तो मध्यस्थता में ये पक्ष और ये पक्ष, दोनों पक्ष क्या होने चाहिए, एग्री होने चाहिए, तभी मध्यस्थता हो सकती है, ठीक है, अदरवाइज मध्यस्थता नहीं हो सकती। आप समझ रहे हो, इधर और इधर दोनों पक्ष क्या होने चाहिए, इसके ऊपर में एग्री होने चाहिए, तभी मध्यस्थता का सुलझेड़ा जो है वो हो सकता है। अब समझिए मेरी बात दोस्तों, भारत सरकार ने तो कभी कहा ही नहीं, भारत सरकार ने ये कहा था ठीक है हम टैक्स का मुद्दा हम सुलझा लेंगे, लेकिन हम भारतीय कानून के अंतर्गत सुलझाएंगे, अगर तुम विदेश में लेके जाते हो हम इस मामले पर कोई भी फैसला नहीं करेंगे। दिसंबर 2020 के अंदर में ट्राइब्यूनल बनी थी, तीन मेंबर की ट्राइब्यूनल बनी थी और इसने अपना अवार्ड दिया था, ठीक है, इसने बताया था परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ये नीदरलैंड में है, हेग के अंदर, उसने भारत के अगेंस्ट में रूल कर दिया था और ये जो यूके बेस्ड ऑयल कंपनी है इसके फेवर में, cairn Energy के फेवर में और भारत सरकार के अगेंस्ट में उन्होंने अपनी रूलिंग की थी। रूलिंग में क्या बोला था, ट्राइब्यूनल ने ऑर्डर किया था भारत को कि भाई तुम्हें एक दशमलव चार बिलियन डॉलर कंपनी को कंपनसेशन के रूप में क्या करना है, देना है, ठीक है।
अब इससे क्या हो गया, सोचो ये कंपनसेशन का पीसीए ने बोल दिया। अब cairn energy के हाथ पैर खुल गए, उसने कहा कि अच्छा ऐसी बात है, चलो अब क्या करते हैं, भारत पे दबाव बनाते हैं। और भारत पे दबाव बनाने के लिए दोस्तों दुनिया के पाँच अलग-अलग देश में जाके उन्होंने केस फाइल कर दिया। ऐसे उन्होंने यू-, यूएस में केस डाला, यूके में केस डाला, जर्मनी में केस डाला, नीदरलैंड में केस डाला, फ्रांस में केस डाला, कनाडा में केस डाला। इन पाँच अलग-अलग देशों के अंदर में उसने जाके केस डाल दिया। क्यों? ताकि देखो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने तो बोल दिया कि एक दशमलव चार बिलियन डॉलर दो, भारत सरकार मना कर रहा था नहीं देंगे, तो भारत सरकार पर दबाव बनाने के लिए इसने केस डाला। और यूएस में जाके इन्होंने केस करके क्या कहा कि जो एयर इंडिया है इसके एसेट को जब्त कर लो और एयर इंडिया के एसेट को जब्त करके इसको बेच दो और मुझे मेरा पैसा दे दो। ये cairn energy ने बोला, कहां पर जाकर? यूएस कोर्ट के अंदर। भाई यूएस कोर्ट ने भारत को सम्मन भेजा, बुलाया यूएस कोर्ट ने कि आओ भाई आओ बातचीत करते हैं। भारत ने पहली बार इस मामले में अपीयर होकर कहा कि भैया ये मध्यस्थता तो हमने की ही नहीं, तो हम इसमें क्या करेंगे, हमारा क्या रोल है, हमें कोई मतलब नहीं है इस मध्यस्थता से, है ना। तो उसी के बारे में हम बात कर रहे हैं। Such recognition by the court opens the door for Cairn Energy to seize the assets. ये जो अलग-अलग देशों में जाके cairn energy जो है ये कर रहा है, इसके पीछे का पर्पस क्या है? मैंने बताया दोस्तों, ये पर्पस सिर्फ एक है, वो चाहता है कि भारत के जो असेट है उनको सीज कर लिया जाए। अब जैसे इंडियन कंपनी है कोई यूएस में ऑपरेट कर रही है तो वहां पर इंडियन कंपनी के एसेट को जब्त कर लिया जाए, है ना, ये कम है। बेसिकली क्या करना चाहते हैं, ये भारत सरकार पे दबाव बनाना चाहते हैं ताकि भारत सरकार जो 1.2 बिलियन डॉलर या 1.4 बिलियन डॉलर की जो डिमांड की जा रही है cairn energy के द्वारा, भारत उसको दे दे। बट हम भी ऐसे ही थोड़ी ना दे देंगे भाई, हल्के में ले रहे हो क्या, ऐसे थोड़ी ना दे देंगे। What is the dispute about? अब डिस्प्यूट है क्या ये समझ लो, ठीक है। देखो डिस्प्यूट 2014 में स्टार्ट हुआ, it started in early 2014। क्यों? जब इंडियन टैक्स अथॉरिटी ने, ठीक है, they start questioning the Cairn Energy requesting information on the group reorganisation in the financial year 2016। याद अभी मैंने बताया था, पीछे बताया था, याद है, यहाँ बताया था कि कैसे इन्होंने क्या क्या किया था, यहाँ बताया था ना, नौ अलग कंपनी थी, इन्होंने कैरन इंडिया बनाई, इनके सारे स्टेक इसको ट्रांसफर कर दिए। भारत सरकार ने 2014 में इनसे रिपोर्ट मांगी कि एक काम करो भाई, तुम रिपोर्ट दे दो कि 2006 और 2007 में जो तुमने कंपनी के अंदर में रीऑर्गेनाइजेशन किया था ना, वो क्या था रीऑर्गेनाइजेशन, उसके बारे में हमें एक रिपोर्ट जो है वो दे दो, ठीक है। इशू और द टैक्स, उसके बाद में क्या था, ये एस्केलेट हो गया 2015 के अंदर, ये इशू जो है वो एस्केलेट हो गया। And the authority had set has had sent the company a draft assessment order assessing in the process that there was a principal tax amount of 1.6 billion dollar that was due, ठीक है, ये असेसमेंट हुआ। द ईयर इन दो रेफरेंस 2006-2007 का रेफरेंस ईयर था। ये मुद्दा एक्सकेलेट हुआ, टैक्स अथॉरिटी ने बोला कि भाई 1.6 बिलियन डॉलर का टैक्स देना है किसको, cairn energy को। वो भी मना कर रहे थे हम नहीं देंगे।
और इसमें जो रेफरेंस ईयर था इस टैक्स के लिए वो 2006 और 2007 था दोस्तों। समझ में आ रही बात? अब ये क्यों था, टैक्स क्यों था बनता था दोस्तों? जब भी आप कंपनी के इंटरनल स्ट्रक्चर में इतना बदलाव करते हो और उससे अगर कोई कैपिटल गेन होता है तो आपको सरकार को कैपिटल गेन टैक्स देना पड़ता है। क्योंकि देखो cairn Energy ने जो कांड किया था, बेसिकली ये कांड किसके लिए किया था दोस्तों? टैक्स अवॉइडेंस के लिए, ठीक है, कि उसको टैक्स ना पे करना पड़े कहीं पे भी, ना तो पिछले देशों में और ना इस देश में, इसीलिए इसने किया था ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, basic of the tax demand. Bharat सरकार क्यों टैक्स की डिमांड कर रहा था भाई? टैक्स की डिमांड हम इसलिए कर रहा था क्योंकि यहाँ पर शेयर की बिक्री हुई थी, सेल ऑफ द शेयर, और शेयर के सेल जब होती है तो उसके ऊपर सरकार का टैक्स बनता है। It was the year in which it was not only undertook a corporate reorganisation. दो हज़ार सोलह छः सात के अंदर में ना भाई, इन्होंने ना केवल अपना स्ट्रक्चर बदला बल्कि इसी टाइम पे इन्होंने एक इंडियन सब्सिडरी भी बनाई जिसका नाम क्या रखा, कैरन इंडिया, मैंने अभी बताया आपको। और 2007 में इस कंपनी को स्टॉक मार्केट में लिस्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद इन्होंने जो कॉर्पोरेट रीऑर्गेनाइजेशन किया ना, उसने सारे जो शेयर थे वो cairn energy ने वो ट्रांसफर कर दिए कहां पर, इंडियन एसेट्स, ठीक है। Through the corporate reorganization process, Cairn Energy has transferred all its India assets which were until then hold by the 9 subsidiaries. इससे पहले 9 अलग-अलग सब्सिडरीज के पास था, इन्होंने किसको सब ट्रांसफर कर दिए, जिन्होंने cairn इंडिया जो बनाई थी उसके, उसको ट्रांसफर कर दिए, ठीक है, cairn इंडिया को ट्रांसफर कर दिए, और इससे इनको हुआ फायदा। समझ में आई बात? पहले देखो 9 सब्सिडरीज थी यहाँ पे, कितनी सब्सिडरीज थी दोस्तों, 9 सहायक कंपनियां थी इनके पास में। इन्होंने 2007 के अंदर में एक नई कंपनी बना दी जिसका नाम था क्या दोस्तों, जिसका नाम था cairn Energy इंडिया, ठीक है, क्या नाम रख दिया उसका, cairn Energy इंडिया। और 9 कंपनियों के जो असेट्स थे ये इंडिया, cairn Energy को इंडिया को इसने क्या कर दिए, ट्रांसफर कर दिए, कैरन नवगठित cairn इंडिया को ट्रांसफर कर दिए। समझ में आ रही बात? अलग-अलग कंपनियों के पास थे, अब cairn Energy को कर दिया। अब ये रीस्ट्रक्चर हुआ, उसके बाद 2007 में इन्होंने अपने आप को शेयर मार्केट में सूचीबद्ध भी कर दिया। अब इससे कंपनी को बहुत ज़्यादा फायदा हो गया, और फायदा अगर होता है, सेल की, अ, शेयर के सेल्स होती है, तो ऐसे में कंपनी को टैक्स पे करना पड़ता है, बट ये टैक्स पे करने से मना कर रहे थे। But the tax authority claimed that in the process of this reorganisation Cairn Energy had made capital gain worth Rs 24,500 crore, है ना, इतना कैपिटल गेन हुआ है उसको और इतना फायदा उसको हुआ है। अगर भाई तुम्हें फायदा हुआ है तो टैक्स तो देना बनता है ना, सरकार ने टैक्स मांग लिया तुमसे, है ना। This, uh, this the department asserted that the basic for the tax demand. सरकार कह रही है भाई हम तो इसी बेसिस पे तो तुमसे टैक्स की डिमांड कर रहे हैं, है ना, हम फालतू में थोड़ी नहीं मांग रहे हैं। अच्छा, जैसा cairn energy ने किया ऐसा ही किसने किया दोस्तों, वोडाफोन ने। वोडाफोन में भी ऐसा ही हुआ है। वोडाफोन हच का, हच कंपनी थी एक, ठीक है, जिसका नाम था हचिस, हच, हचिसन, ठीक है, हचिसन कंपनी थी जिसको हच बोलते थे हम, तो उसको भी हांगकांग बेस्ड कंपनी थी, उसको भी एक्वायर कर लिया था यूके बेस्ड कंपनी ने, वोडाफोन ने। तो तब भी ऐसा ही कुछ हुआ था सेम टाइप का, वो भी देख लो। वोडाफोन वाला केस क्या था, वो भी हम इंडिया, वो भी केस हार गया था, ठीक है, ये वाला केस भी हम हार गए थे। The Vodafone case in 2007 was triggered by the Hong Kong Hutchis, Hutchison, Hutchison Telecommunication sale of its stakes in the India Hutch SR to Vodafone based out in the Netherlands, out of the Netherlands, ठीक है। इसमें भी क्या हुआ था, the Hong Kong firm made a capital gain on this. जब हांगकांग मतलब हच कंपनी ने जब अपने स्टेक बेचे वोडाफोन को, तो उसको भी उस पर क्या हुआ था, कैपिटल गेन हुआ था, और कैपिटल गेन पे टैक्स बनता है, ठीक है, और इसीलिए यहाँ से भी इनसे भी हमने टैक्स की डिमांड की, है ना। They held that Vodafone should have withheld the tax and therefore impose the liability on it. भाई भारत सरकार ने कहा कि तुम टैक्स नहीं भर रहे, तुम्हें टैक्स भरना चाहिए, तुम्हें कैपिटल गेन हुआ है, तुम टैक्स नहीं भर रहे तो तुम पे भी हम टैक्स ल-, वो लगाते हैं, ठीक है, फाइन लगा देते हैं, हम लाइबिलिटी लग देते हैं। अब ये भी लोग सुप्रीम कोर्ट में चले गए। The Supreme Court quashed the taxman dema-, taxman's demands that the sale of share on this case would amount a transfer of capital assets within, within the meaning of the section 214 of the Indian Income Tax. What govern the sale the share? देखो अब जो हम इंडिया में जो भाई मान लो जैसे cairn energy ने शेयर बेचे या वोडाफोन ने शेयर बेचे, हुआ क्या है, कंपनी ने इंटरनल रीऑर्गेनाइजेशन किया और कंपनी क्या जो इंटरनल रीऑर्गेनाइजेशन पुनर्गठन हुआ है, इससे एक कंपनी को कैपिटल गेन हुआ है और कैपिटल गेन हुआ है तो कैपिटल गेन के अंदर में उनको कैपिटल गेन में उनको टैक्स पे करना पड़ेगा। तो यूनियन बजट 2012 के अंदर में हमने कानून बना दिया, हमने अपने इनकम टैक्स एक्ट में सुधार कर दिया, ठीक है, और इसको सुधार करके हमने कर दिया कि भैया अगर इस प्रकार से अगर कोई भी रीऑर्गेनाइजेशन होता है, अगर शेयर का ट्रांसफर होता है भारत में हो या आउटसाइड द कंट्री हो, तो उसमें इनकम टैक्स एक्ट 1961 के तहत में उसमें टैक्स लगेगा। लेकिन ये कब हुआ था, 2012 में। यही मेन बोन ऑफ कंटेंशन है। ये कानून बना 2012 में, मतलब 2012 के बाद टैक्स लगना चाहिए, बट हम डिमांड कर रहे हैं 2012 से पहले टैक्स, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स की हम डिमांड कर रहे हैं। This was done when the value of those share is based on the asset in India and it this was applied retrospectively. ये रेट्रोस्पेक्टिव हो गया ना, 2012 में हुआ and we are demanding the tax. कब से डिमांड कर रहे हैं हम दोस्तों, we are demanding the tax from दो हज़ार, हम 2012 से पहले डिमांड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो लॉ है जिससे इस टैक्स को क्या किया गया, गवर्न किया गया, ठीक है, समझ में आई बात आपको। द यूनियन गवर्नमेंट ऑफ 2012, यूनियन बजट ऑफ 2012, the income tax act 1961 was amended to make sure that even if transfer of the share take place outside the India, such transfer can be taxed. अगर ऐसा कोई भी ट्रांजैक्शन होता है, वो भले इंडिया के बाहर हो, तब भी उसके ऊपर टैक्स लगेगा और सरकार उस पर आपसे टैक्स वसूल कर सकती है।
Cairn won over retrospective, retrospection. अच्छा, Cairn Energy को इस पे जीत मिल गई है, ठीक है, वोडाफोन को भी इस पे जीत मिली और Cairn Energy को भी, दोनों को इसमें जीत मिल गई क्योंकि ये परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के पास पहुंच गए, पीसीए के पास। पीसीए ने इनके मामले हक में फैसला सुनाया। The action against Cairn Energy was based on this move. India lost its arbitration case against the Vodafone as well, with the government being asked to fork out around 80 crore. ठीक है, समझ में आई बात आपको? तो भारत दोनों ही केस हार गया। Okay, what happened after the tax claims in the Cairn Energy dispute? इसके बाद क्या होगा? देखो, after receiving a draft assessments order from the tax authorities, Cairn UK Holding Limited appealed before the Indian Tax Appellate Tribunal. भाई पूरा मामला देखा, उसके बाद में जो Cairn Energy है, जो यूके में Cairn Energy है, इसकी जो होल्डिंग कंपनी, याद आया अभी, होल्डिंग कंपनी और नीचे सब्सिडरी कंपनी थी, तो होल्डिंग कंपनी ने इंडियन में, इंडिया में आके जो इंडिया का जो टैक्स अपेलेट ट्रिब्यूनल है उसमें आके अपील की कि यार ऐसा ऐसा बात है और इसको सुलझाओ। अच्छा, उस समय भारत के जो फाइनेंस मिनिस्ट्री के टॉप ऑफिशियल्स थे ना, उसने इस बात को कहा कि ठीक है, हम इस मामले पे सुनवाई करेंगे और हम इस मामले की जांच भी करके, समीक्षा करके हम इस मामले में फैसला करेंगे, लेकिन फैसला होगा भारतीय कानूनों के तहत, इंडियन टैक्स लॉ के तहत हम इसका निवारण करेंगे। लेकिन ये तो भाग गए कहां पर, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के पास, है ना। So after receiving a draft assessment order from the tax authorities, Cairn जो यूके के अंदर में होल्डिंग कंपनी है ना इसकी, उसने भारत के अंदर में जो इंडियन टैक्स अपेलेट ट्रिब्यूनल है उसके समक्ष इन्होंने क्या किया, अपील की। The tribunal while providing the company relief from backdated interest demand however upheld the main tax demand. Bharat के अंदर में जब डिमांड हुई तो ट्रिब्यूनल ने कहा, क्या कहा कि ठीक है, जो हमने तुम पे बैकडेटेड पेनल्टी लगाई थी, जो हमने इंटरेस्ट की डिमांड की है, हम तुमसे टैक्स मांग, टैक्स मांग रहे हैं 2015 में, और टैक्स ये हुआ कब था, 2006 में, तो कितने साल हो गए आप देख ले, लगभग 10 साल हो गए, 9 साल हो गए। 9 साल का हम इंटरेस्ट छोड़ देते हैं, लेकिन जो मेन टैक्स है हमारा वो तो तुम्हें पे करना पड़ेगा, ये हमने बोला। कंपनी ने it had initiated proceeding of arbitration under the UK India bilateral investment treaty. इसके बाद में ये कंपनी कैरन इंडिया होल्डिंग पहुंच गई कहां पर, पीसीए के पास में। पीसीए के पास में जाके हेग नीदरलैंड के अंदर इसने जाके अपना आर्बिट्रेशन स्टार्ट कर दिया और इसने दुहाई दी किसकी, यूके और इंडिया के बीच में एक बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी हो रखी है, भारत और यूके के बीच में जो द्विपक्षीय निवेश संधि है ना, उसकी दुहाई दी कि उसके तहत हम चाहते हैं इसकी मध्यस्थता कराई जा सके। बट इसी दौरान भारत ने क्या किया दोस्तों, गवर्नमेंट ने कैरन के ऑलमोस्ट 5% जो थे वो होल्डिंग को सीज कर लिया और उनको बेच दिया। लगभग कितने में, 1140 करोड़ में भारत सरकार ने उसको बेच दिया। ठीक है, ये हमने बेच दिया। ठीक है, What was the main argument of Cairn Energy during the arbitration? अब cairn energy की मेन क्या डिमांड है इस आर्बिट्रेशन में, वो बात करते हैं। The claimant Cairn Energy, Cairn Energy claimant है, वो क्लेम कर रही है, and Cairn UK Holding argued that till amendment was made to the tax retrospectively in 2012। ये कह रहे हैं कि अगर तुमने 2012 के अंदर में टैक्स बदला है ना, तो इसीलिए तो यार कोई हम पे तो कोई टैक्स लगना ही नहीं चाहिए। There was no tax on the indirect transfer, इसीलिए तुमने टैक्स कानून बनाया 2012 में। बात भी सही है यार, 2012 में तुम कानून बना रहे हो, लेकिन सरकार ने इसको रेट्रोस्पेक्टिव मतलब पीछे की डेट से इसको क्या किया, लागू किया है। ये कह रहे हैं कि 2012 में तुम बना रहे हो और लागू तुम कब से कर रहे हो इसको, 2015 से लागू क-, 2015 में तुम, तुम्हें याद आया और तुम इसको लागू कर रहे हो 2006 से, तो गलत चीज़ है। Indirect tax transfer here mean transfer of non-resident of share in the non-Indian companies which indirectly held the assets in India. अब एक मुद्दा और भी है, देखो ये जो नो सब्सिडरी थी ना, ये इंडियन सब्सिडरी थी ही नहीं, ये इंडियन सब्सिडरी थी ही नहीं, लेकिन फिर भी भारत सरकार ने कहा है कोई बात नहीं, इंडियन सब्सिडी इंडियन कंपनी नहीं थी, ये इंडिया में नहीं थी, लेकिन इनका फंक्शनिंग जो था वो इंडिया से रिलेटेड था ना, इंडिया इसमें इन्वॉल्व था ना, और यही कहा कि भले ही हमने कानून 2012 में बनाया है, लेकिन भारत के टैक्स कानून में ये प्रावधान बहुत पहले से था कि यदि भारत किसी कंपनी के इस प्रकार के अफेयर में इन्वॉल्व है और अगर उसके अंदर में रिस्ट्रक्चर होता है, कोई बदलाव होता है, तो भारत को उसमें से टैक्स चाहिए, भारत सरकार का उसमें टैक्स का हक बनता है। ठीक है। The application of 2012 amendment, they alleged constituted manifest breach of UK India bilateral treaty invest, uh, investment treaty. अब जो 2012 में हमने संशोधन किया, ये लोग बोले कि नहीं, ये तो भारत और यूके का जो द्विपक्षीय आपका निवेश संधि है उसके अगेंस्ट है। ठीक है, ये बोला गया। ठीक है, ये बात बोलते रहे। What was India's defence during the arbitration? अब इंडिया का डिफेंस क्या है वो समझो। देखो इंडिया ने जो है इसको काउंटर किया कैसे। India's counter to the main charge of Cairn Energy was that its 2006 transaction was taxable irrespective of 2012 amendment. Bharat सरकार ने कहा भले ही हमने कानून 2012 में बदला है, लेकिन अगर हम कानून नहीं भी बदलते तब भी तुम्हें टैक्स देना पड़ता 2006 की इस ट्रांजेक्शन के लिए। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि इंडियन लॉज के अंदर में पहले से ये परमिट किया है इस प्रकार के टैक्सेशन। अगर आप ऐसी कोई भी ट्रांजेक्शन करते हो जिसमें भारत का, ए, ए, जो है एक स्ट्रॉन्ग रिलेशन है तो उसमें टैक्स बनता है। It argued that Indian law has long permitted taxation where a transaction has a long economic nexus with India. हमने तर्क दिया कि भारत के कानून में लंबे समय से इस प्रकार के कराधान की जो है अनुमति दी गई है, जहां इस प्रकार का लेन देन होता है, ठीक है, और किसी भी प्रकार से अगर भारत सरकार उसमें, इंडिया जो है उसमें इन्वॉल्व होता है, ठीक है, तो ये वाली बात बोली गई उसमें, ठीक है।
So it said even it is retrospective, it is valid and binding, applying the long-standing constitutional, legislative and legal framework. Bharat कह रहा है कि भले ही ये रेट्रोस्पेक्टिव है, पीछे की डेट से कर रहे हैं, लेकिन हमारे कानूनी ढांचे और हमारे संविधान के अंतर्गत हम ये टैक्स आपसे वसूल कर रहे हैं, हम गलत या जबरन आपसे टैक्स वसूल नहीं कर रहे हैं। What did the arbitration tribunal rule? Arbitration ने क्या कहा? आर्बिट्रेशन कह रहा है कि भारत ने तो ये जो UK India bilateral investment treaty थी ना, संधि जो थी, भारत ने उसको तोड़ दिया है, ब्रीच कर दिया है। भारत जो है cairn energy को इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन देने में असफल रहा, उसको फ्री और इक्विटेबल ट्रीटमेंट देने में, अरे ये आए हमारा सर फोड़ जाए, हमारा टैक्स खा जाए, टैक्स ना भरे यहाँ पे, यहाँ से प्रॉफिट कमा जाए, हम इसको ऐसे ही जाने दें, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे जो है आर्बिट्रेशन ट्राइब्यूनल ने आपकी आउटपुट आई। ट्रिब्यूनल ने कहा कि India failed to accord Cairn Energy investment fair and equitable treatment under the bilateral protection pact it had with the United Kingdom. It also ordered India to compensate Cairn Energy. उन्होंने कहा कि cairn energy को कंपनसेशन दो 1.2 बिलियन डॉलर, ठीक है, 1.2 बिलियन डॉलर दो किसको, इन फूफा को 1.2 बिलियन डॉलर दो, ये बात बोली गई। अब आगे का रास्ता क्या है दोस्तों? आगे का रास्ता यही है, भारत को जो है बोलना चाहिए कि भाई ठीक है, हम आर्बिट्रेशन को तो मांगे, मानेंगे नहीं, लेकिन हम हाँ ठीक है, भारत के अंदर में भारत के नियमों के तहत हम इसकी क्या करेंगे, सुनवाई करेंगे और कोशिश करेंगे हम इसको क्या करने की, एम्बिकेबली रिजॉल्व करने की। It has been reported in the media that India will appeal against the tribunal decision. ये मीडिया में है भी कि भारत जो है जल्दी हम इसके खिलाफ क्या करेंगे, अपील करेंगे। If enforcement proceedings are initiated, India is confident of addressing them and win strong and will strongly defend its interest. और ये कह रहा है कि यदि रहा तो हम इसको अपील भी करेंगे और हमें उम्मीद है पूरी पूरी कि हम इसमें जीतेंगे भी, ठीक है। और मुझे पूरी यकीन है आप मेरे साथ बिल्कुल जीतोगे दोस्तों। Unacademy पे हम आपके लिए लेके आ गए हैं दोस्तों गुरुकुल प्लस। सो गुरुकुल प्लस में मेरा निवेदन आप सभी बच्चों से दोस्तों, SUMIT10 कोड यूज़ कीजिए और फटाफट जाके Unacademy Subscription लीजिए। जब आप Unacademy का Subscription लेंगे तो वहाँ पर आप मेरे साथ सीधा मेरे प्रोग्राम में जुड़ोगे गुरुकुल प्लस के अंदर। बट याद रहे कोड आपको क्या यूज़ करना है, SUMIT10, ठीक है, कोड SUMIT10 यूज़ करना है। और ये कॉम्बो Subscription है तो इसके लिए कॉम्बो लिंक भी चाहिए। कॉम्बो लिंक आपको कहाँ मिलेगा दोस्तों, मेरे कमेंट, मेरे टेलीग्राम के ऊपर आपको मिल जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम पे मैं आपको दे देता हूँ, देखो शेयर कर देता हूँ मैं अभी के अभी। टेलीग्राम के ऊपर अपना कॉम्बो लिंक है, ठीक है। जिस भी बच्चे को करना है वो जाइए और उस कॉम्बो लिंक को यूज़ कीजिए और फटाफट जाके ज्वाइन कर सकता है Unacademy को, है ना। कॉम्बो में दोस्तों एक ईयर का जो प्लान है, पहले इसका प्राइस था कितना पता है, सतहत्तर हज़ार रुपये। अभी कितने मिल रहा है पता है, सिर्फ इक्यावन हज़ार रुपये अप्रॉक्सीमेट।
दो साल का जो प्लान था हमारा, इसका प्राइस था एक लाख बारह हज़ार, बट अभी आपको सिर्फ और सिर्फ कितने में मिल रहा है दोस्तों, ये सिर्फ सेवेंटी फोर थाउजेंड में मिल रहा है। सो जाइए दोस्तों, देर मत कीजिए, अभी के अभी जाइए, कोड लगाइए SUMIT10 एंड ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों Unacademy को, ठीक है। याद रखिएगा आपका कोड जो होगा, रेफरल कोड, वो क्या रहेगा, SUMIT10। किसी बच्चे को कोई डाउट है, कोई दिक्कत है regarding this, they can mail me at sumit rathi three at the rate gmail dot com. आप मुझे यहाँ पर क्या कर सकते हो प्यारे बच्चों, मेल कर सकते हो, ठीक है। Now on this note we are ending this session. Thank you very much. ये अपना Telegram Channel है, ज्वाइन कर लो। ये अपना मेरा कोड है जो आपको यूज़ करना है। वीडियो पसंद आई दोस्तों तो लाइक करनी है, वीडियो को शेयर करना है एंड चैनल को फटाफट से Subscribe कर लेना है। और जल्दी से जाओ और इस बेल आइकन को दबा दो ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप मिस ना करो। Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव यू बच्चों। फिर मिलते हैं दूसरे सेशन में। Take care, bye bye.